हेलो स्टुदेंट्स, आज हम चैप्टर न और इसके सारी शो फदर है, इसलिए कौन है जर्मेनिया में, इसके नए कैटिनेशन के अबिलिटी होती है, ठीक है, इसी अबिलिटी के वज़े से हमें कार्बन के इतनी जादा कंपाॉंड मिलते हैं, अच्छा हम डिफाइन कैसे करेंगे, इसको डिफाइन करने के लिए, चैन, डिफाइन अंज दो या 5 की hmm जानी सिफ चैन भी सारी के बना सकते हैं, ठाइक है, साइकलिक जिंठी बना सकते हैं, और रिंड़ैज के से टीक है, अबिलिटी फिफाहें कर्बॉंड मिलते है, इसके निंठी या ज़क हैं, इसके ठाइम के वज़ें का जुझे कशा, और और अगर हम ऐक्सेंपल देखना चाहें तो हमें ब्रांच्चेंड और नज़ार रहे लीनियर object and very और और रिंग बी नज़ार रहें। इन इन धॉरीं इन दॉर से हैं । ने सुंपरिश हैं। Q2 है, review question के दूसर component है, define isomerism, तो isomer actually, यह property है, जिसके अदर क्या होते हैं, ऐसे substance जिसका formula तो same है, ठीक है, formula same है, molecular formula same है, structure formula अलग है, यह इसको मुख्तलिफ तरह, actually वह दो अलग-अलग substance होते हैं, जिनका chemical formula same होते हैं, तो हम कह सकते हैं, the phenomena in which more than one compound have the same chemical formula but different chemical structure, तो इसके different chemical structure है, अब यहाँ पे कुछ example से पहले proper definition देखते हैं, chemical compound that have identical chemical formula but differ in properties and the arrangement of atoms in the molecular car called isomers, यहाँ बजाहे तो ऐसा लग रहे हैं, formula same है, जैसे यहाँ पे example दी है, यहाँ पे ब्यूटेन की, अगर ब्यूटेन को हम देखें तो stress chain में से लिख सकते हैं, और branch chain में से रख सकते हैं, ब्यूटेन में चाह पूर carbon, यहाँ पे फूर carbon है, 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 दोना का molecular formula C per H10 है, लेकि लिखने के तरहें से, इसमीनस के, N-butane and iso-butane both are the different substances, they having different properties, right, एक और है pentane, जिसके नदाए पांच carbon है, अगर हम stress chain में रखें तो इस तरह से आएगा, एक branch बनाए तो isopentane बन जाएगा, और दो branch बनाए तो neopentane बन जाएगा, अगर further हम इसको देखना चाहें, तो हमें यह पता चलता है, कि isomerism की मुक्तलिफ सकता है, इसके chain isomers होते हैं, position isomers होते हैं, functional group isomers होते हैं, यह सारे structure isomers है, stereoisomism भी होता है, जिसके अंदर geometrical isomers देखा जाता है, और optical यानि light के मदद से उसके isomism की पर पर्टी को study कह रहता है, यह आप higher class में चाहेंगे तो पढ़ लेंगे, there are several types of isomism, including structure isomism, stereoisomism and geometrical is Each type of isomism is characterized by a specific way in which the atoms are arranged in a molecule, और हर isomers के type में अलग तरीके से molecule को की arrangement होते हैं, जिसके वज़ा से वो different in nature होता है, अच्छा, यहाँ पर एक और example हमारे सामने है, methane, ethane and propane, they do not have further structure formula, they have the same structure and molecular formula, but in the case of as we discussed above, अभी हमने discuss किया, n-butane और isobutane, अच्छा, अगर हम pentane की बात करें तो हमें तीन तरह के isomers मलते हैं, जिससे stage chain में linear, position में branch, एक branch है, जिसको isopentane कहते हैं, और दो branch अगर है, तो इसको हम neopentane कहते हैं, यह कुछ example दिए, जिस position isomism, के position isomers, means structure form the same है, लेकिन जो भी property जो भी functional group है, उसकी position अलग है, यहां पर अगर हम देखें तो double bonding है, इसके अंदर यह हमारे पर butane है, तो यहां पर double bonding है, तो यहां पर double bonding है, और दूसरे element के दर्मयान है, यहां दूसरे और तीसरे atom के दर्मयान है, ठीक है, अगर position isomers, इसको function group के लिहास से देखें, तो OH group यहां पर है, यह बीटनॉल बनेगा, और बीटनॉल की जो OH group है, यह फर्स्ट एक्जैम्पल के अंदर corner पर terminal पर लगावा है, जबकि second example में यह दर्मयान में मिड में लगावा है, second element के उपर, तो यह दो बोत है अदर different types of butanol, ठीक है, अब अगर हम कार्बाउसली की example बनें यह बीए functional group है, फॉस्ट के नदर functional group यह group पर noic acid है तो यह center में यह दो पर terminal पर नहीं मौज़ूद है, और अगर यहां पर functional group देखे तो यहां पर हमें इसकी position जोए वह terminal पर नज़ार आ दिया है, इस तरह किसी भी position के change होने से structure formula change हो जाएगा, जबकि molecule formula same रहेगा, hope so you understand, question number three है, यहां पर give three examples of alkyl group, अब इससे पहले कि हमें पता चले कि alkyl group कैसे बनते हैं, हमें यह समझ आजाने चाहिए कि किसी भी alkaline को ले लें, कोई भी इसका structure formula हो, उसके अंदर से हम एक hydrogen को remove कर दें तो it become the alkyl radical, जैसे यहां पर methane है, methane में से hydrogen निकाल दिया, तो अब यहां chemical radical, यहां पर यहां पर हमने तीन example चाहिए तो पहले example, methane की दिये, methane radical, दूसरी ethane की दिये, ethyl radical, और तीसरी हमने दिये, propane की propane radical, हर इसका जो formula CH4 था, CH3 और एक unpedilecton है, इसका जो formula ethane करता है, C2H6, यहां निए CH3, CH3 तो अगर एक hydrogen हम निकाल दें तो यहां पर क्या बच जाएगा, यहां पर C2 और H5 बच जाएगा, अगर हम प्रोपेन की बात करें, तो प्रोपेन के अंदर C3H8 है, तो एक hydrogen निकाल दें, तो C3H7 बन जाएगा, और यह प्रोपाइल radical बन जाएगा, राइट, गोट इट, क्वेशन नमबर 2 है, डिफाइन फंक्शनल ग्रूप, फंक्शनल ग्रूप के लिए हमें जरा देखना पड़ेगा, फंक्शनल ग्रूप, एक्शली जो है, कोई भी ऐलिमेंट, अगर कहीं, कार्बन के इलावा, वहाँ पर एड है, यह डबल बॉन, ट्रिपल बॉन, की परेंस है, तो वह वर्क करेंगा, इसा फंक्शनल ग्रूप को हम डिफाइन कर सकते हैं, फंक्शनल ग्रूप is a specific group of atoms within a molecule that is responsible for the chemical reactivity, यानि वह एलिमेंट जो कि chemical reactivity की वजह बन रहा है, उसका हम फंक्शनल ग्रूप करेंगे, ठीक है, अच्छा, तो मॉलिक्यूल certain chemical properties such as ability to participate in a certain type of chemical reaction, हर एलिमेंट रिया ग्रूप अलिमेंट जो है, उसक अपनी ability to a reaction की, chemical reaction की, तो उसकी presence की वह से reaction change हो जाएगा, there are many different types of functional group including alcohols, carboxylic acid, amine, ether और भी बहुत सारे, the presence and type of functional group within a molecule can greatly affect its chemical behavior and reactivity, अगर हमारे पस मिथेन है, उसके अदर OH group आ गया तो वह मिथाइल बन गया, मिथाइल बन गया, मिथाइल बन गया, मिथाइल बन गया, मिथा इस तोटली डिफरेंट होती हैं के chemical reaction और chemical behavior totally different होता है, it means कि function group की वज़े से हम किसी भी element को attach करें किसी भी कार्बन के अलकाइल राडिकल के साथ तो उसका behavior change हो जाएगा, वो नए substance बन जाएगा, common जो function group carbon के साथ attach होते हैं, जिसमें हैलोजिन आगया, alcohol आगया, aldehyde, ketone है, car जाएगे जाके detail में देखेंगे, right, अब भी जो हम फदर थोड़ा सा और देख लेते हैं functional group को, तो function group जो common syllabus में है, वो यह है alcohol जब भी OH group लगता है, तब OL लगा देते हैं, जो भी alkyl radical होगा, अगर ethane से बनाए तो ethanol होगा, प्रोपेन से बनाए तो प्रोपेनल होगा, एंस हम दोनों alkyl radical का नाम लिखते हैं, जैसे यहाँ पर दोनों साइट पर ethyle है, C2H5 ग्रूप, तो हम को diethyle ether कहते हैं, अगर एक यहाँ पर methane, methyl होता है, तो हम ethyle ethyle ether कहते हैं, यहाँ एथर का नाम हम लगा देते हैं किसके साथ, जो भी functional group वहाँ पर attach होता है, उसके साथ, ठीक शल लगाएंगे, जैसे यह ethyle ether related, ethanol कहलाएंगे, अगर methion होता, प्रोपेन लगाता, अगर हम ketone की बात करें, तो carbonyl group होता है, center में दोनों साथ पर कोई alkyl radical होता है, अगर हम यह propane से बना है, तो propaneol होता है, O-A-N ही लगाते हैं, काबवा एक यहिन की बात करें तो oic acid हम ल अगर इस्टर की बात करें न हमें पता चलता है कि इस्टर के इंदर की होता है, एक हमारा CO करबनाईल गूरूप है उसके साथ के साथ के साथ एक और ऐक अक्सीजन अटेश है और एक और ऐक अलकाइल्राडीकल लगा होता है तो इस alkyl radical के हम नाम लिखते हैं जो oxygen के साथ है जिसा है यहां पे methyl लगावाए तो हमने इधाइल लिखा यहां पर इधाइल होता तो इधाइल लिखते जो भी फंक्शनल गुरूप इस ऑक्सिशन के साथ एटेज़ का नाम लिखते है और फादर रिमेनिंग जो चीन है उसको हम कारवगजलिक के साथ एटेज करकी हम बता जबते हैं तो इस एक्सेम्पल को अगर हम देखा तो मिथाइल इथनोइट कहते हैं अगर यहाँ पे इथाइल होता तो इथाइल इथनोइट हो जाता अगर यहाँ पे प्रोपेन होता तो हम मिथाइल इथनोइट कहते हैं ठीक है अच्छा फंक्शनल ग्रूप को जैसे यहां पर मैंने आपके बताया कि कॉमन जॉप के अंदर है वो कीटोन है फिनॉल है एल्डी हाइडा अलकोहूल है और फंक्शनल ग्रूप जैसे यहां पर आपको नजार आता है यह सारे सिंगल बॉन है यानि अलकेन है यह एक डबल बॉन है यह डबल बॉन है और यह सिपल बॉन है तो तो तीनों का नाम अलग अलग होगा तो इस तरह से हम किसी भी फंक्शनल ग्रूप की वह पर्टी को डिफाइड कर सकते हैं तो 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 यह सिंगल बॉन होगी वह हमेशा सिंगल होगी वह तो पर फंक्शनल ग्रूप जो है वह सिंगल गार्डिकल के हम बात करें तो यह बहुत है एक अन्पेड एलेक्टॉन इनके पास होता है अगर अलकेन की बात करें तो मीथेन जैसे एक्जैमपल है इथेन इखेंपल है प्रोपेन इखेंपल है जिनका जनरा फार्मॉला है अरि हम बात करें अलकायल राडिकल की तो हमें पता चलता है अलकायल के सारे अक्शली सैचुरेटिड होते हैं इनको alkane are considered as a saturated hydrocarbon, they have the maximum number of hydrogen atom that can be bonded to the carbon atom. जिसने maximum hydrogen आज़ सकते हैं, वो सारे के सारे होते हैं, जोकि इनकी saturated होते हैं, इसलहे क्या होते हैं, इनकी low reactivity and relatively stable compound वी कहा जाता है, तो इनको stable compound भी कहा जाते हैं, जैकि यह reactive नहीं होते हैं, क्यों reactive नहीं होते हैं, यहां पर हम अभी हमने देखा था कि अगर हम किसी भी अलकेन के अंदर से यहां पर मिथेन की एक्जामपल देए एक हाइडरोजन को निकाल देए तो इट बिकम दालकाइल राडिकल यानि मिथाइल बन गया है और इसके पास एक अन्पेर्ड इलेक्टॉन मौझूद है कारवन एक्टम को रिप्रेसेंट करते हैं और यह हाइडरोजन एक्टम जो है वो अटेच होता है हैसा फॉर्मूला आर ठीके अलकाइल राडिकल है वन अन्पेर्ड इलेक्टॉन मेकिंग देम हाइली रियक्टिव हैं पार्टिस्पेटिटिटिटिटिटिटिटिटिटि अगर हम इसको समराइज करें सारे के सारे इसको तो हमें पता चलता है अलकेंस आर हाइड्रोकार्बन इस सिंगल बॉंड एंड रेलेटिवली स्टेबिल एंड लेस रियक्टिव कंपाउंड वाइल अलकायर रेडिकल आर फॉंक्शनल ग्रॉप्स विड वन अन्पेर्ड इ आर हाइली रियक्टिव साब्स्टें वोप से स्टूइन का आपको समझ आया होगा इंशाला आप नेक्स वीडियो में हम मिलते हैं ओके टेक कियर